मीटर को इंच फिट में चेंज कैसे करें यानि कि मीटर को इंच और फिट में कैसे बदलें जी हां दोस्तों आक्सर बहुत सारे मौकों पर क्या होता है कि हमकों मीटर को इंच में कभी-कभी तो फिट में हमें इसको कनवर्ट करना पड़ता है बदलना पड़ता है तो आज की कि इस वीडियो में फ्रेंट्स हम लोग यही सिखने वाले हैं कि हम मीटर को फुट में कैसे चेंज कर सकते हैं मीटर को हम इंच में कैसे चेंज कर सकते हैं तो वीडियो बहुत ही खास होने वाला है फ्रेंट्स चलिए वीडियो शुरू करते हैं कि देखिए यहां पर हमें बदलना है मीटर को हमें इंच में करना है और दूसरी बार हमको मीटर को convert करना है foot में किसमेn convert करना है foot में थीक है तो देखे यहां पर अगर हम लोग समझे तो देखे 1 meter में होते हैं कितने centimeter 1 meter में होते है 100 centimeter क्या होते है सब centimeter अब 1 inch में कितने स्टैंटी मिटर होते हैं एक इंच में होते हैं दो दसमलों पांच चार स्टैंटी मिटर ठीक है अब देखिए फ्रेंड्स हमको इसका भी पता है ठीक है इसका भी पता है लेकिन हमको कनवर्ट करना है मीटर से इंच में किसमें कनवर्ट करना मीटर से हमको इंज में Convert करना है तो हमको यह समझना है यहाँ पर कि एक मीटर में एक मीटर में कितने इंज होंगे ठीक है तो यहाँ पर फ्रेंट्स अगर हमें यह पता चल जाए कि 100 cm में 2.54 कितनी बार जाएगा यानि इसका जब हम इसमें भाग करें डिवाइट करें तो कितनी बार ये चला जाएगा तो हमको पता चल जाएगा कि 1 मीटर में कितने इंच होंगे चुकि इसको भी हम लोगोंने सेमी में कनवर्ट कर लिया है तो यहाँ पर 1 मीटर में कितने इंच होते हैं इसके लिए हम लोगों को डिवाइट करना पड़ेगा 100 में डिवाइट करना पड़ेगा 2.54 से तो सेमी से सेमी कट जाएगा हमको यह पता हो जाएगा कि 100 में 2.54 कितनी बार चला जाएगा तो यहाँ पर फ्रेंट्स जैसे ही हम डिवाइट करेंगे आप देख पा रहे हैं कैलकुलेटर में कितना आ रहा है 49.3700 78740 तो दिखे फ्रेंट्स इतना आ रहा है जिसमें कि हम लोगों को पता है कि हम लोगों को सिर्फ दसमलों के दो अंक तक लेना होता है दसमलों के बाद धेर सारा अंक भले ही आए लेकिन हम दो अंक तक ही लेकर गड़ना करेंगे तो इस तरह से यहाँ पर हमारा फार्मूला बन गया फ्रेंट्स एक मीटर बराबर होंगे उन्तालिस दसमलों तीन साथ इंज ठीक है यह हमारा फार्मूला बन गया और इसी चीज का फ्रेंट्स हम लोगों को ध्यान रखना है यह कन्वर्जन करने के लिए यह चेंज करने के लिए अब आईए फ्रेंट्स यहाँ पर मीटर से हम फूट में भी चेंज कर ले रहे हैं तो देखिए अब हमें मीटर से फूट बनाना है ठीक है तो आईए यहाँ समझते हैं यहाँ पर देखिए एक मीटर में कितने इंज होते हैं यहाँ पर होते हैं देखिए अभी फ्रेंट्स हम लोगों ने निकाला तीन नाओ दसमलाओ तीन साथ जिरो जिरो साथ आठ साथ चार जिरो ठीक है तो इतने इंज होते हैं अगर एक्चुल सटीक रूप से देखा जाए तो और यहाँ पर अगर एक फूट में बात किया जाए कि कितने इंज होते हैं तो यहाँ पर एक फूट में होते हैं 12 इंज अब देखिए तैसे सब्सक्राइब और हमें फोट में करने लिए हमें यहां पर इसमी डिवाइट करना पड़ेगा ठीक है यह जितना भी आ रहा है इसमें हमें 12 से यानि कि 12 से डिवाइट करना पड़ेगा तो इस तरह से हम लोगों को मिलेगा 1 मीटर बराबर 49.370078740 बटा 12 तो यह हो जाएगा foot क्या हो जाएगा तो जब हम इसको solve करेंगे तो आप calculator में देख सकते हैं कितना आ रहा है तीन दसमलो दो आठ जीरो आठ तीन नव आठ नव पांच जीरो ठीक है फ्रेंट्स तो अब अगर यहाँ पर हम अगर बनाना चाहें अपना formula तो देखें एक मीटर में कितने foot होंगे तो यहाँ पर हम दसमलो के दो अंक तक ही लेंगे तो यहाँ पर यह हो जाएगा तीन दसमलो दो आठ फूट ठीक है इस तरह से फ्रेंट्स हमारा यह भी formula बन चुका है अब हमारा दोनु formula फ्रेंट्स बनकर ready हो चुका है अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि अगर आपको मीटर से इंच में चेंज करना है तो आपको यहाँ पर इतने से गुणा करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा आपको गुणा करना पड़ेगा 49 तो आपको भाग करना पड़ेगा, 49.30 से ठीक है, तो इसी तरह से यहां पर भी आप देख लीजे, अगर आपको मीटर से फूट में बदलना है, तो आपको यहां पर गुना करना पड़ेगा, और अगर आपको फूट से मीटर में चेंज करना है, तो यहाँ पर आपको भाग करना पड़ेगा तो अब कोई भी हूँ फ्रेंट्स हम आसानी से यहाँ पर कर सकते हैं चलिए हम ले ले रहे हैं question 1 तो देखें फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने कुछ questions लिख दिये हैं जिसमें की दोनों है देखें यह जो तीन question है इसमें मीटर से इंच में बदलना है यानि की मीटर से इंच में बदलने के लिए हमें गुणा करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा गुणा करना पड़ेगा जब्कि यह जो दो में करना पढ़ेगा 3.2 ना करना पड़ेगा और यहां में चेंज करना है और यहां पर 5.5 में हम गुणा करेंगे किसका 49.37 का ठीक है और जैसे ही गुणा करेंगे आप देख सकते हैं कालकुलेटर में कितना आ रहा है 216.535 तो यह दिखे यही यहां पर फ्रेंट्स एंसर होगा इतना यह इंज में आएगा आएगा आएए नेक्स करते हैं देखें तीन मीटर में कितने इंच होंगे सेम ऐसे यहां पर भी करना है हमें तीन में क्योंकि मीटर से इंच में करना है तो गुणा करना पड़ेगा 49.37 अब जैसे ही हम गुणा करेंगे आप देख सकते हैं कितना आ रहा है 118.111 inch ठीक है तो आप 3 ministर में कितने इंच होंगे तो ये हमें गुणा करना पड़ेंगा गुड़ा करने पर आएंगे 118.111 reaction से मैंसे यहां पर भी है friends 10 ministry में कितने होंगे हैं तो देखिए हम 10 सबसे पहले एंटर करेंगे कर अगर कर साथ इंच इस तरह से 10 मीटर में कितने होंगे 393 साथ इंच होंगे अब आईए फ्रेंट्स हम देखें आपोजिट कर रहे हैं तो यहां पर हमें देखें इंच से इंच दिया हुआ मीटर पूछ रहा है यानि कि इंच से मीटर में चेंज करने के लिए भाग करना पड़ेगा तो यहां पर फ्रेंट्स हम क्या एंट्री करेंगे 36 अब यहां पर गुणान लगा के फ्रेंट्स हम डिवाइट करेंगे क्या करेंगे डिवाइट करेंगे और किस से डिवाइट करेंगे 49 दसमलो तीन साथ से और जैसे ही हम यहां डिवाइट करेंगे फ्रेंट्स आप जडबना लेना है दसमलो के दो अंग तक तो इसमें आप 10 मिलों के दो अंग तक ही लेना है आपको तो तो देखीं यहां पर आ रहा है दसमलो नो एक इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर आपका यह जो 36 है वह एक मीटर से कुछ पॉइंट्स कम ही होगा अब आईए देखी इसको हम लोग करते हैं तो देखिए यहां पर हम क्या एंटर करेंगे चुकि हमें इंच से मीटर बनाना तो हमें डिवाइट करना पड़ेगा 84.74 इंच है तो यहां पर हम डिवाइट करेंगे और यहां पर हम 49.37 से जैसे ही डवाइट करेंगे फिनेट आप देख सकते 3.28 से जैसे ही गुडा करेंगे हमें पता चल जाएगा कि पाँंच मीटर में कितने फूट होते हैं तो यहां पर दूस्तों आप देख सकते हैं कितना आ रहा है 16.25 निटा 4 फूट ठीक है तो इसमें भी चुकी मीटर से फूट में करने के लिए गुणा करना पड़ता है तो 3.28 से जैसे ही हम गुणा करेंगे आएगा फ्रेंगे 7.216 ठीक है इसका मतलब 2.2 मीटर में 7.216 फूट होंगे फ्रेंट्स ठीक है आईए अब यहाँ पर देखिए उल्टा है अपोजिट है फूट से हमें मीटर में यानि उल्टा चेंज करना है तो हमें डिवाइट करना पड़ेगा तो डिवाइट करने के लिए हम क्या करेंगे फ्रेंट्स हम पहले एंटर करेंगे 6.56 और इसमें हम डिवाइट करेंगे कि इससे 3.28 से जैसे ही डिवाइट करेंगे फ्रेंस आप देख सकते हैं कितना आ रहा है ये आ रहा है फ्रेंस दो मीटर ठीक है तो देखिए 6.5 फूट में 2 मीटर पूरे-पूरे होंगे अब हमें यहां पता लगाना है कि 8 पूट में कितने मीटर होंगे तो यहां पर हम 8 सबसे पहले एंटर करेंगे इसके बाद डिवाइट करेंगे फ्रेंट से तो आप देख सकते हैं कितना आ रहा है यह आ रहा है दो दस मलोण 4 3 9 0 24 और ऐसे धिर सरा रहा है फ्रेंट्स लेकिन आपको पता है कि आपको सिर्फ दो अंग तक ही लेना है तो इस तरह से फ्रेंट्स 8 फूट में 2 दस मलोड 4 3 मतलब की लगभग लगभग धाई मीटर होंगे तो इस तरह से हम मीर को फुट में और इंच में आसानी से चेंज कर सकते हैं आपको सिर्फ ध्यान रखना है यह फार्मूला और यह फार्मूला तो उमीदक करते हैं दोस्तों आपको समझ जाया होगा जी हां फ्रेंट्स उमीदों का प्रभात पर आपको मिलती हैं आपके कमेंट पर आधारित प्राब्लम सॉल्विंग यूश्फूल वीडियो ऐसी ही हेलपफुल वीडियो देखने के लिए अगर अभी तक आपने उमीदों का प्रभात को सब्सक्राइब नहीं किय झाल वीडियो खूव्दूल तूशटीं था प्रभात पर आपके का लिए।